जनक, आवाज मिल रही है? जनक तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, लेकिन इस सबके बीच आपको बता दें कि दरअसल फिलहाल इमरान और नासिर की पेशी हुई है NIA Court में, और NIA Court में पेशी के बाद अब एनआईए की तरफ से कोशिश यही होगी कि जल्द से जल्द रिमांड मिले इन दोनों की, और उसके बाद आगे की स्ट्रैटेजी को लेकर भी देखना होगा। चंद्रमोहन लगातार इस बात की जानकारी भी दे रहे हैं, लेकिन आपको यह भी बता दें कि इस मामले में दो और गिरफ्तारियां हुई हैं, सलीम और कफील की। सलीम जिसे मास्टरमाइंड बताया जा रहा है और उसे पाकिस्तान की तरफ से फंडिंग भी हुई थी। जनक, अब क्या आवाज मिल पा रही है आपको? चलिए, जनक तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है। शंकर आनंद, ये जनक जी, जनक, गुजरात कनेक्शन क्या है इस पूरे मामले का? चलिए, जनक तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है, हम जनक से जुड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन इस सबके बीच आपको बता दें कि पार्सल ब्लास्ट मामले में एनआईए नासिर और इमरान को गिरफ्तार कर चुकी है। और ये तस्वीर जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, दरअसल नासिर पर आरोप है कि दरभंगा रेलवे स्टेशन पर जो धमाका हुआ उस लिक्विड बम को बनाने वाला नासिर ही है। न्यूज़ 18 के शंकर आनंद की रिपोर्ट है कि नासिर पाकिस्तान जाकर बम बनाने की ट्रेनिंग ले चुका है। नासिर उत्तर प्रदेश के शामली का रहने वाला है, लेकिन उसके कई पाकिस्तानी आतंकियों से सीधे कनेक्शन हैं। एनआईए ने इसके पास से कई अहम दस्तावेज और डिजिटल सबूत भी जब्त किए हैं। तो कई सबूत इसके पास से जब्त किए गए हैं और जो महत्वपूर्ण जानकारी इसके बारे में मिल पा रही है उसके मुताबिक किस तरीके से इसने लिक्विड बम बनाया था, पाकिस्तान में बाकायदा इसकी ट्रेनिंग भी ली थी। शंकर आनंद हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। शंकर, अब ये ये जो जो तमाम चीजें निकलकर सामने आ रही, कई सबूत एनआईए को भी हाथ लगे हैं, अब इनसे पूछताछ में और क्या-क्या खुलासे हो सकते हैं?
देखिए, कल इस मामले में Hyderabad और बिहार में छापेमारी भी की गई है और कुछ ऐसे जगह पर छापेमारी की गई जो मोहम्मद नासिर से बाकायदा जानकारी मिलने के बाद वो उन तमाम लोकेशन पर छापेमारी की गई। और छापेमारी के दौरान में जो Hyderabad से जो आईडी बम बनाने का जो तरीका है और उससे जुड़े हुए तमाम जो सामान है वो बरामद किया गया। तो उसे जल्द ही एनआईए जो है अपने लैब में बाकायदा इसका जांच करवाएगी कि किस तरह के विस्फोटक का प्रयोग किया जा रहा था। तो आईडी बनाने का जो तरीका है वो सीखा गया था और नासिर जो है इस मामले को इंप्लीमेंट कर रहा था। और इस मामले में जिस तरह से अगर गुजरात कनेक्शन की बात कर रहे थे तो जिस तरह से नासिर के मोबाइल फोन से कई ऐसे लोगों का मोबाइल नंबर मिला है जो काफी संदिग्ध हैं और वो गुजरात मूल के रहने वाले हैं और गुजरात के वो कौन-कौन से लोग हैं जिसके संपर्क में जुड़ा हुआ था। तो यहां पर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश, राजधानी दिल्ली, बिहार और गुजरात और इसके साथ ही आंध्र प्रदेश के Hyderabad कनेक्शन ये सामने आ रहा है।
हम्म
तो ये पूरा का इलाका किस तरह से यहाँ पर जो है वहां पर किस तरह के वारदात को अंजाम देना था, वो कौन कौन से लोग थे जो इन लोगों के साथ संपर्क में जुड़े हुए थे, और जिस तरह से एक मास्टरमाइंड के तौर पर अभी फिलहाल सलीम की भूमिका सामने आ रही है, तो क्या इस मामले में सलीम का भी कोई आका है जो इस तरह के आतंकी वारदात को अंजाम देने के लिए वो इसे नसीहत दे रहा था? तो वो कौन कौन से लोग हैं जो सलीम या कफील के संपर्क में थे, और नीचे जो युवा हैं जो काफी लड़कों को जो तालीम देकर और बाकायदा एक आतंकी गतिविधियों में शामिल करने की जो फिराक में थे, तो वो कौन कौन से लोग हैं, कितने लोगों को ट्रेनिंग दी गई है, ये जानना केंद्रीय जांच एजेंसी एनआईए के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। और इन तमाम मामलों पर आगे तफ्तीश की जाएगी और इसके लिए तमाम पूछताछ की जाएगी।
हम्म हम्म
तो सबसे पहले इन दोनों आरोपी को जो आज गिरफ्तारी हुई है, सलीम और कफील को, उसे एनआईए हेडक्वार्टर में लाया जाएगा और यहाँ लाने के बाद पूछताछ की जाएगी।
जी।
और पटना की अगर बात करें तो पटना में जो हमारे एनआईए के सोर्स बता रहे हैं कि शुरुआती दौर पर चौदह दिन का रिमांड मांगा जाएगा और उसके बाद क्योंकि इस रिमांड मांगे की जो जो वजह है वो बताई जाएगी कि उसे कई अलग अलग स्थानों पर लेकर जाना है। जिस तरह से अभी पटना लेके पहुंचे हैं, उसके बाद उसे उत्तर प्रदेश के शामली इलाके में भी लेके जाना है और उसके बाद राजधानी दिल्ली में भी ले जाना है।
हम्म
तो अलग अलग लोकेशन पर लेके जाने के लिए हमें ज्यादा से ज्यादा रिमांड चाहिए। तो ये एनआईए जो है अपनी बात को कोर्ट के सामने में रख रहा है।
जी ठीक है, शंकर आनंद लौट रहे हैं आपके पास। दरभंगा धमाका मामले में एनआईए ने इमरान को भी गिरफ्तार किया है। न्यूज़ 18 के शंकर।